बाज़ार जैसे एकदम सुपर सॉफ्ट बंस आज हम बनाएंगे घर पे, अवन में और बिना अवन दोनों ही तरीके से। बहुत ही आसान रेसिपी है, कोई भी बना सकते हैं और पहली ही बार में आपको परफेक्ट रिजल्ट्स मिलेगा, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ये देखिए, ये बंस पूरा का पूरा ऐसे मोड़ने के बाद भी वापस से अपना शेप होल्ड कर रहे हैं, तो कितने सॉफ्ट बने हैं आपको आइडिया मिल गया होगा। इसके लिए आपको चाहिए दो चम्मच के जितना पिसी हुई चीनी, इसमें हम डालेंगे आधी कटोरी के जितना हल्का गुनगुना पानी। इसमें जाएगा तीन चम्मच के जितना मिल्क पाउडर। इन केस अगर मिल्क पाउडर नहीं है तो आधी कटोरी पानी की जगह आप आधी कटोरी गुनगुना दूध ले लें। तीन चम्मच के जितना मिल्क पाउडर डालने के बाद इसे अच्छे से घोल लेंगे। पानी गुनगुना होगा तो मिल्क पाउडर अच्छे से घुल जाएगा। गुनगुना पानी लेना है दोस्तों, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं लेना है, नहीं तो हमारा ईस्ट एक्टिवेट नहीं होगा। मिल्क पाउडर डालने से एक रिचनेस आ जाती है हमारे बंस में। तो यहाँ पे मैंने मिल्क पाउडर को अच्छे से घोल लिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच के जितना ड्राई ईस्ट। तो दो छोटा चम्मच के जितना आप इसमें ड्राई ईस्ट डाल दीजिए और इसे ढक के दो से तीन मिनट या पाँच मिनट के लिए छोड़ दें। अब जब तक इसे हम ढक के छोड़ रहे हैं तब तक हम ड्राई इंग्रेडिएंट्स की तैयारी कर लेते हैं। सेम कटोरी से मैंने दो कटोरी के जितना यहाँ पे मैदा ले लिया है। इसे पहले से मैंने छान के रखा था, साफ़ होना चाहिए। इसमें दो चम्मच के जितना अमूल का बटर मैंने डाला है सॉफ्ट, और इसमें जाएगा थोड़ा सा नमक। आप देख सकते हैं आधे चम्मच से भी कम था। अब इसमें हम डाल देंगे हमारा ईस्ट और मिल्क पाउडर और पानी वाला मिक्सचर। और अब हम क्या करेंगे, इसे चम्मच की मदद से पहले तो अच्छे से सारी चीज़ें मिक्स कर लेंगे, फिर उसके बाद हम हाथों का यूज़ करेंगे। इसका जो डो होता है दोस्तों, नॉर्मल डो से थोड़ा सा ज़्यादा गीला होता है, तो मैं इसमें दो चम्मच के जितना पानी और डाल ली हूँ। उसी कटोरी में मैंने पानी ले लिया था जिसमें ईस्ट को एक्टिवेट किया था। अब हाथों से करेंगे, थोड़ा सा चिपचिपा होता है बट don't worry, यही हमें एकदम सॉफ्ट बंस का रिज़ल्ट देगा। अब एक आपको दूसरा सेपरेट बाउल ले लेना है, उसमें थोड़ा सा तेल लगा लेना है और उसे अच्छे से ग्रीस कर लेना है हर तरफ। और जो हमने आटा मिक्सचर तैयार किया है, शुरुआत में आपको उसको उतना गूंदने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा चिपचिपा रहेगा। उसे इसमें हम रख के छोड़ देंगे एक घंटे के लिए, ढक के किसी ऐसी जगह पे जो थोड़ी सी गर्म हो। मैं क्या करती हूँ, इसे ढक के, अवन बंद ही होता है, अवन के अंदर ही रख देती हूँ, थोड़ा गर्म ही होता है। इसे ऐसे किसी उठे हुए बर्तन से ढक दे क्योंकि अभी फूलेगा भी। एक घंटे बाद मैं आपको दिखाती हूँ कैसा दिख रहा है। बिल्कुल ये देखिए एकदम ऊपर तक आ गया और इसमें इतने जाल बने हैं ना, इतने अच्छे नेट बने हैं कि आपको समझ में आएगा कि इससे bread कितनी अच्छी बनेगी। ये देखिए कितने बबल्स बने, कितना एरिएशन हो चुका है इस डो का।
अभी मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें से हमें एक बार हवा निकालनी है और वापस से इसे अच्छे से गूंदना है। इस बार हमें अच्छे से गूंदना है दोस्तों, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम जब हमने गूंदा था जस्ट मिक्स किया था और इसे एक घंटे के लिए छोड़ दिया था। दोबारा जब आप मतलब इसे राइज़ होने के बाद गूंदेंगे तो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छे से गूंदेंगे। ये देखिए कितने अच्छे जाल बने हैं। तो it means हमारी bread बहुत अच्छी बनेगी। बस इसमें से हवा निकाल लें और हाथों में थोड़ा सा तेल अप्लाई करें और इसे अच्छे से आपको गूंद लेना है, इसमें से हवा निकाल देनी है। थोड़ा सा चिपचिपा होता है तो आप बीच बीच में हाथों में तेल लगा सकते हैं, तो आपके हाथों में चिपकेगा नहीं और आपको काम करने में आसानी होगी। मैं क्या करती हूँ, इस तरीके से चॉपिंग बोर्ड ले लेती हूँ। इस पर थोड़ा सा हम सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसे ऐसे ऐसे मसल के आपको पाँच मिनट के लिए अच्छे से स्ट्रेच कर लेना है। आटा नीचे चॉपिंग बोर्ड पे ख़त्म हो, वापस से डस्ट करें, वापस से इसे गूंदें। अब देखिए इसमें काफ़ी ज़्यादा इलास्टिसिटी आ चुकी है। इतना गूंदने के बाद अब इसके हम पेड़े कट करेंगे। तो मैंने चॉपिंग बोर्ड को वापस से साफ़ कर लिया और इस पर थोड़ा सा तेल अप्लाई करेंगे ताकि अब जब हम डो को डालें तो इस पर चिपके नहीं। हाथों पे भी लगा लेंगे और डो को इस पर रखेंगे और इक्वल शेप की हम इसमें से बॉल्स कट कर लेंगे, जिस शेप के मतलब जितने बड़े हमको बंस बनाने हैं। तो मैं एक नॉर्मल स्टैंडर्ड साइज़ बना रही हूँ, जिस साइज़ के मतलब मार्केट में मिलते हैं। इसे पहले तो ऐसे फैला लें, फिर ऐसे अंदर के साइड रोल करें। जहाँ पे ज़्यादा चिपक रहा हो वापस से तेल लगाएं। ये देखिए थोड़ा चिपचिपा होगा बट चाकू से आप काटेंगे ईजिली कट हो जाएगा। तो मैंने जितना बनाया था उसमें पाँच बंस बने थे दोस्तों। आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट सेम साइज़ के। मैंने कोई वेइंग मशीन वगैरह नहीं रखी, अंदाजे से मैंने कट किया है और एक ही साइज़ के लग रहे हैं सारे। इसे हाथों से एक बार चिकना कर लें। अब बंस बनाने का तरीका दोस्तों, उठाना है और उसे अंदर के साइड इस तरीके से लॉक करते जाना है, जैसे मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ।
आपको एक गोला
थोड़ा सा अगर आपको ट्रिकी लगे तो ध्यान से देखिए, बहुत ही ईजी है, ईजिली हो जाएगा। ऊपर से लीजिए और पीछे के साइड अंदर लॉक करते जाइए। तो जो ऊपर वाला हिस्सा है वो बन का ऊपर वाला हिस्सा आएगा चिकना वाला, और जो अंदर से हमने लॉक किया है वो नीचे आएगा तो दिखेगा नहीं। बिल्कुल इस तरीके से आपको रख देना है। नीचे मैंने एक पार्चमेंट पेपर रखा है ताकि ये बनने के बाद ईज़िली निकल आए। तो ये तो मैंने गैस के लिए तैयारी की थी और ये आएगा अवन में, क्योंकि मैं दोनों ही तरीके से दिखा रही हूँ। नीचे पार्चमेंट पेपर मैंने इसमें भी रख दिया। इन केस अगर आपके घर पे पार्चमेंट पेपर या फिर बटर पेपर नहीं है तो मैंने उसके भी बहुत सारे तरीके दिखाए हैं, बट सिंपली अगर नहीं है तो आप कोई भी नॉर्मल पेपर ले लें, उसे अच्छे से ऑयल से ग्रीस करें, वो भी बिल्कुल बटर पेपर की ही तरीके से वर्क करता है। मैंने बहुत सारे वीडियोज़ में करके भी दिखाया है। बिल्कुल सेम वे में मैं बाकी के भी पेड़े बना लूँगी। ऊपर से लेके ऐसे अंदर के साइड पीछे हम चिकना करते हुए इसे लॉक कर लेंगे तो ऊपर से एकदम चिकना बनेगा।
थोड़ा सा दूर दूर रखें क्योंकि अभी इसे हम प्रूफ करेंगे, मतलब राइस करेंगे, उसे हम छोड़ देंगे तीस मिनट के लिए। अब यहाँ पे मैंने एक चम्मच के जितना मेल्टेड बटर लिया है, इसमें दो चम्मच के जितना हम थोड़ा सा गुनगुना दूध डाल देंगे। ये बेसिकली हम जब हमारे बंस प्रूफ होके रेडी होंगे तो ऊपर से हम ग्रीस करेंगे ताकि अच्छे से ऊपर से कलर आए। इसे अच्छे से घोल लेंगे। आपके पास अगर बटर नहीं है तो आप रिफाइंड ऑयल या फिर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये देखिए तीस मिनट के बाद कितने अच्छे से ये प्रूफ हो चुके हैं। अब इसे ऊपर अच्छे से ग्रीस करेंगे ताकि कलर अच्छा आए। बिल्कुल सेम वे में हम बाकी के भी कर लेंगे। जैसे मार्केट में तिल वाले मिलते हैं ना, ऊपर से भी हम तिल की भी गार्निश करेंगे ताकि देखने में थोड़े से सुंदर हो। होता क्या है ना दोस्तों कि जो अवन में हम बनाते हैं उनमें ऊपर से कलर थोड़ा अच्छा आता है और जो गैस पे बनाते हैं उसमें ऊपर से कलर उतना अच्छा नहीं आता है। लेकिन आ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि दोनों ही तरीके से बन अच्छे से पके होते हैं, बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो जिनके पास अगर अवन नहीं है, बिना अवन के भी मैंने इसीलिए इस वीडियो में सिखाया कि वो भी ईज़िली बना सकते हैं। थोड़ा सा पेशेंस वाला काम है लेकिन बहुत मुश्किल नहीं है दोस्तों। ये देखिए जो गैस पे हम बनाएंगे उसे भी हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब ऊपर से थोड़े से सफ़ेद तिल डाल देंगे। आपकी मर्ज़ी है सफ़ेद डालें या फिर काला और सफ़ेद दोनों ही तिल मिला के भी डाल सकते हैं या फिर सिंपल ऐसे ही रख सकते हैं। तिल डाल दिया मैंने। अब क्या करेंगे, हम गैस की तैयारी करते हैं। गैस पे कैसे करेंगे, गहरा भगोना मैंने ले लिया है मोटी तली का। स्टैंड रखेंगे और इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे छोड़ देंगे ताकि एकदम अच्छे से प्री हीट हो जाए। इसमें हम प्लेस कर देंगे हमारा मतलब प्लेट जिसमें हम बेक कर रहे हैं और एकदम धीमी आंच पे बीस पच्चीस मिनट के लिए छोड़ देंगे। अवन वाला हम क्या करेंगे, अवन में 180 डिग्री पे आपको 15 मिनट के लिए पकाना है। ये देखिए अवन वाले का कलर ऊपर से थोड़ा ज़्यादा अच्छा आता है, जो गैस वाला है थोड़ा सा हल्का कलर आता है, मैंने जैसे कि पहले ही आपको बता दिया। बाहर निकालने के बाद थोड़ा सा मेल्टेड बटर ऊपर से अच्छे से ग्रीस करें ताकि शाइन आ जाए और इसे कवर करके थोड़ी देर के लिए रखें, नहीं तो ऊपर से क्रस्टी हो जाएगा, मतलब थोड़ा सा कड़ा हो जाएगा। कवर करके रखेंगे तो एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट से बन बनेंगे। तो ऊपर से थोड़ा सा बटर मैंने और ग्रीस किया। बहुत ही बढ़िया बन बने थे, खाने में बिल्कुल पता ही नहीं चल रहा था जैसे हमने घर पे बनाया है। ये देखिए पीछे से भी टेक्सचर मैं आपको दिखा दे रही हूँ, कितना बढ़िया रंग आया आगे से, और ये पीछे से भी बहुत अच्छे से बबल्स आए, तो आप अंदर से bread का टेक्सचर समझ सकते हो कितनी ज़्यादा सॉफ्ट है। मैं आपको दबा के दिखा दे रही हूँ। अभी मैं आपको कट करके अंदर से भी टेक्सचर दिखाती हूँ। ये देखिए थोड़ा सा ही प्रूफ होने के बाद आपस में चिपक गया था, तो इसे ऐसे आप हटा लें, कोई दिक्कत नहीं है।
आप इसकी सॉफ्टनेस अंदाज़ा लगा सकते हैं, दबा रहे हैं, ये वापस से अपना शेप होल्ड कर रहा है, इतना ज़्यादा सॉफ्ट बना है। अब ये आया हमारा गैस वाला, जो गैस पे हम 25 मिनट के लिए इसे बेक किए थे। ऊपर से मैंने पहले ही बोला था कलर उतना अच्छा नहीं आएगा, क्योंकि गैस पे ना होता क्या है, नीचे से हीट मिलती है तो उसमें नीचे से एक कलर आ जाएगा। जैसे अवन वाले में नीचे से उतना अच्छा कलर नहीं आता, ऊपर से आता है। गैस वाले में नीचे से थोड़ा कलर आ जाता है बट ऊपर से उतना नहीं आता, बस इतना फ़र्क है, बाकी पका तो ये भी है। तो अवन में पंद्रह मिनट और गैस पे आपको बीस पच्चीस मिनट लग सकता है, क्योंकि ज़्यादा टाइम लगता है। कट करके दिखा रही हूँ, दोनों ही बहुत अच्छे से अंदर से पके हुए हैं। अंदर से कितने अच्छे जाल बने हैं अभी आप देखिएगा, बहुत ही बढ़िया, जैसे मार्केट में bread मिलती है बिल्कुल वैसी ही बनी है, कोई बता नहीं सकता कि आपने घर पे बनाया है। इसका टेक्सचर देखिए बहुत ही सॉफ्ट है। ये देखिए, मैं इसको अगर ऐसे दबाऊंगी भी तो वापस से अपना शेप होल्ड कर लेगा, इतनी बढ़िया bread बनी है। आप क्या कर सकते हैं, इसके बर्गर्स बना सकते हैं या फिर सिंपली इस पर बटर लगा के थोड़ा सा मिक्स्ड हर्ब डाल के भी खा सकते हैं। ये ऐसे ही इतनी टेस्टी लगती है और गरम गरम बन आप ऐसे ही खाओगे तो बहुत ही टेस्टी लगती है, क्योंकि घर पे हमने प्योर बटर वगैरह यूज़ किया है, अमूल का बटर यूज़ किया है। बाहर वाले कैसे बनाते हैं हमें नहीं पता, क्योंकि वो कॉमर्शियल होता है। तो ये देखिए, इस पर मैंने बटर लगाया, थोड़ा सा मिक्स्ड हर्ब डाला और ये ऐसे ही बहुत टेस्टी था। इसे कट करें और ऐसे ही इंजॉय करें। तो दोस्तों, अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी तो इसी तरीके की और भी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही में बेल आइकन भी फर्दर नोटिफिकेशंस के लिए दबाना ना भूलें। मैं मिलती हूँ इसी तरीके की एक और नई रेसिपी के साथ नए दिन। Till then take care, bye bye, enjoy this recipe.